भगवान राम के नाम पर रामिश्वरम रामायन का एक जीवान संस्मरन है हमारे इंडिया नोशन में एक खोपसूरत दूईप रामिश्वरम अपनी प्राकृतिक सुंदरता और धार्मिक महत्व के लिए साल भर टूरिस्ट्स को अपनी और आकर्शित करता है भारत के चार धामों में से एक और हिंदूओं के सबसे पवित्र स्थानों में शामिल रामिश्वरम एक ऐसी जगे हैं जिसे कि आप अपने ट्रैविल बकेट लिस्ट में जरूर शामिल करिएगा नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल पर कैसे हैं आप सब आज के इस वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे पांबन द्वीप स्थित रामिश्वरम में इस वीडियो में आपको सारी जनकारी मिलेगी जैसे कि आपको वहाँ पर कैसे पहुचना है रहने और खाने के क्या क्या ओप्शन्स हैं रामिश्वरम में घूमने और दर्शन क गूमने के सबसे अच्छे समय की तो मैं आपको बता दूँ कि आपको रामेश्वरम या फिर साउथ इंडिया के और सभी सिटीज को अक्टूबर से अप्रैल के बीच गूमने का प्लाइन करना चाहिए क्योंकि गर्मियों के वक्त यहाँ पर टेंपरेचर काफी हाई हो जाता है इसके अलावा अगर आप चाहें तो मौनसून के टाइम पर भी यहाँ पर आ सकते हैं उस समय आपको काफी सुंदर व्यूज और ग्रिनरी देखने को मिलेगी चलिए दोस्तों वीडियो के फर्स सेक्शन में बात करते हैं कि आपको रामेश्वरम पहुचना कैसे है अगर आप मधुराई या फिर चन्नाई एगमोर स्टेशन आ सकते हैं यहाँ से आपको रामेश्वरम के लिए डेली ट्रेंस मिल जाएंगी दोस्तों ट्रेंस से आने का एक और सबसे बड़ा फायदा है कि आप समुद्र के उपर बने हुए पंबन ब्रिज का एक्सपिरियंस ले स इसके बाद जो दूसरा उप्शन है यह बाई रोड का अगर आप सडक मार्क से रामेश्वरम आना चाहते हैं तो यहाँ तक के लिए आपको काफी अच्छे हाईवेस देखने को मिल जाएंगे जो कि आपको मधुराई, कन्या कुमारी, रामनांध पुरम, तृच्चे पली और आसपास के सभी शहरों से डारेक कनेक्टिविटी प्रदान करते हैं अगर आप बस से आना चाहते हैं तो आपको औरडिनरी और वॉल्वो दोनों टाइप की बस की सेवाएं यहां तक के लिए मिल जाएंगे अगर दूरी की बात करें तो मधुराई से रामेश्वरम की दूरी 175 किलो मेटर हैं अगर आप बस से मधुराई से रामेश्वरम आना चाहते हैं तो यहां की औरडिनरी बस का किराया आपको 200 से सवा 200 रुपे तक लगता है और AC बस का किराया 700 से 800 रुपे में अराम से मिल जाता है इसके बाद जो तीसरा और आखरी ऑप्शन है वो है अगर आप हवाई मार्क से रामेश्वरम आना चाहते हैं तो यहां का जो नियरेस्ट एयरपोर्ट है वो भी मधुराई का ही है तो आप अपने शहर से मधुराई तक फ्लाइट से आकर वहां पर बस या टैक्सी बुक कर सकते हैं जिसके द्वारा आप रामेश्वरम आराम स अगर बजट आप्शन्स की बात करें तो आपको यहां पर बहुत सी धरमशाला, लॉजेज और अच्छे होटल्स देखने को मिल जाते हैं धरमशाला में प्रतिवेक्ति एक बेड एक रात के हिसाब से आपको 200 से 2500 रुपे पे करने होते हैं और इसके लावा अगर आप लॉ 200 रुपे से लेकर 2-500 रुपे तक के रूम्स आराम से मिल जाते हैं इन सभी बजट प्राइवेट होटल्स को आप ऑनलाइन भी बुप कर सकते हैं जिससे कि आपको लाश्ट मूवमेंट परिशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा रामेश्वरम के जादतर होटल धर्मशाला और लॉजज़ आपको जो रामेश्वरम का में मंदिर है उससे एक से देड़ किलोमेटर के रेडियस में मिल जाएंगे अगर खाने पीने की बात करें तो आप मंदिर का जो ट्रस्ट है उसकी तरफ से जो भुज़ेन मिलता है वो खा सकते हैं इसका टाइमिंग सुबह 11 से दो पहर 2 से 3 बजे तक का रहता है इसके लबर रामेश्वरम में आपको बहुत से साउथ इंडियन रेस्टरेंट्स भी देखने को मिल जाएंगे यहाँ पर आपको ज्यादतर हर जगे शाकाहारी बुजन अराम से मिल जाएगा इसके लबर अगर आप सीफूड खाना चाहते हैं तो कुछ जगे आपको वो आप्शन भी मिल जाता है चली दोस्तों वीडियो के अगले सेक्शन में बात करते हैं कि यहाँ पर दर्शन आपको कैसे करना है और इसके लबर रामेश्वरम में और कौन कौन सी टूरिस्ट प्लेसे हैं रामेश्वरम में जो प्लेस सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंस रखती है वो है श्री रामनाथ स्वामी मंदिर दोस्तों ये मंदिर भगवान शिव को समर्पित है और बारा जियोतिर लिंगों में से एक है इस मंदिर के कौरिडोर को देखकर आप हैरान रह जाएंगे और ये दुनिया का सबसे लंबा कौरिडोर है इसी मंदिर के बाहर एक अगनी तीर्थम बना हुआ है जहां पर मंदिर में दर्शन करने से पहले आपको सनान कर लेना चाहिए यहां का पानी शान्त और साफ है तो आपको सनान करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी ऐसी माननेता है कि श्रीराम जी जब रावन का वर्द करके आये थे तो वो भी यहीं पर सनान किये थे इसके बाद जब आप मंदिर परिसर में घुसते हैं तो फिर यहां पर आपको 22 कुंड देखने को मिलते हैं यहीं पर आपको changing rooms भी देखने को मिल जाते हैं चलिए इसके बाद आप प्रस्थान करिए मंदिर के अंदर दर्शन करने के लिए यहां पर आपको 2 shivaling देखने को मिल जाते हैं सीता जी के द्वारा रेज से बनाया हुआ शिवलिंग भी यहीं पर ही मौजूद है दोस्तों इस मंदिर में महा शिवरात्री के टाइम बहुत जादा बीड़ होती है अगर नॉर्मल दिनों के टाइमिंग की बात करें तो यहाँ पर आप सुबह चार साड़े चार बजे से लेकर दोपहर एक बजे तक और फिर शाम तीन बजे से लेकर रात आठ बजे तक दर्शन कर सकते हैं चलिए ये तो हो गया रामेश्वरम का मुख्य मंदिर इसके इलाबा भी रामेश्वरम में और बहुत से मंदिर और टोरिस्ट प्लेसेज हैं जहाँ पर आप गूम सकते हैं आईए उनके बारे में बात करते हैं इस लिष्ट में सबसे पहला नाम आता है पंच मुखी हनुमान मंदिर का दोस्तों पंच मुखी हनुमान मंदिर रामेश्वरम मंदिर से केवल दो किलो मिटर की दूरी पर स्थेत है ये मंदिर हनुमान जी के पाँच रूपों के लिए प्रसिद्ध है इसके अंदर हनुमान जी की मूर्ती को सिंदूर से सजाया गया है मंदिर के बाहर आपको तैरते वे बहुत से पत्थर मिल जाएंगे ऐसी माननेता है कि इनी पत्थरों से रामायन काल में श्रीलंका के लिए पुल बनाया गया था इसके बाद जो नेक्स्ट प्लेस है वो है कोथरंदर रामस्वामी टेंपिल दोस्तों इस मंदिर को रावन के छोटे भाई विभीशन का निवास स्थान माना जाता है और ये चारों तरफ से हिंद महासागर से गिरा हुआ है ये वही स्थान है जहाँ पर विभीशन ने भगवान राम की मदद के लिए उनसे हाथ मिलाया था यहाँ पर आपको राम जी, लक्षमर जी, सीता जी और हनुमान जी की मूर्ती भी देखने को मिल जाएगी इसके बाद जो नेक्ष्ट प्लेस है, वो है कलाम नेशनल मेमोरियल दोस्तों हमारे देश के पूर्व राष्टपती और प्रख्यात वग्यानिक डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम के सम्मान में ये मेमोरियल बनाया गया था यही प्लेस उनका मूल निवास थान था और यही पर उनकी परवरिश हुई थी इस घर को अप म्यूजियम में तब्दिल कर दिया गया है और यहाँ पर आपको उनके जीवन से जुड़ी बहुत सी बातों का पता चलेगा अगर आप साइंस में रुची रखते हैं तो उनकी सफलताओं को बयान करते हुए यहाँ पर आपको बहुत से पुरुसकार और प्रमाण पत्र देखने को मिल जाएंगे इसके बाद आप अरियमन बीच की और प्रस्थान कर सकते हैं सफेद रेथ पर जब आप अपने पैरों की छाप छोड़ते हुए आगे बढ़ते हुए पीछे मुड़कर देखेंगे तो आपको एक ऐसे सफर की अनुभूती होगी जो कभी न खत्म होने वाला होगा असीम सुन्दर्ता के लिए मशूर ये रामेश्वरम का one of the most popular tourist place है यहां की पानी की साफ वो मचलती हुई लहरें जब आपके पैरों को सपर्श करती हुई गुजरेंगी तो आपको एक अनोखा सा एहसास होगा अब बढ़ते हैं अपने रामेश्वरम ट्रिप के आखरी प्लेस की ओर जो इसका नाम है धनुष कोडी दोस्तों रामेश्वरम से लगबख 20 किलोमेटर की दूरी पर स्थित धनुष कोडी एक शांदार परेटन आकर्शन है जो की रामेश्वरम के दक्षिणी सिरे पर स्थित है धनुष कोडी का नाम भगवान राम के धनुष पर रखा गया है इस प्लेस के एक तरफ आपको इंडियन उशन और दूसरी तरफ बंगाल की खाडी देखने को मिल जाएगी दोस्तों एक समय पर धनुष कोडी एक बहुती समुरिद शहर था पर साल 1964 में आए भायंकर साइकलोन ने इस शहर को नश्ट कर दिया आज के समय में यहाँ पर कोई नहीं रहता है यहाँ पर आपको बहुत से पुराने गवर्मेंट बिल्डिंग्स, पोस्ट ओफिसेज, रेलवे स्टेशन और लोगों के घर, खंढ़हर के रूप में देखने को मिल जाएंगे इस जगहें को घोष्ट टाउन भी कहा जाता है, यहाँ का रेलवे स्टेशन भी उसी साइकलोन में नश्ट हो चुका है, इसलिए आपको यहाँ आने के लिए आटो या फिर टैक्सी का साहरा लेना पड़ेगा यही से राम सेतु यानि की एडम्स ब्रिज की शिरुआत होती है, ऐसा माना जाता है कि यही ब्रिज रामेश्वरम को श्री लंका से जोड़ता है दोस्तों इस जगें से श्री लंका की दूरी मातर 30 से 32 किलो मिटर रह जाती है यहाँ पर आने के बाद आपको एक बहुती युनीक एक्सपिरियंस मिलेगा, तो आप अपनी रामेश्वरम की ट्रिप में यहाँ पर ज़रूर आईएगा चलिए दोस्तों, अगर ट्रिप आइटनरी की बात करें, तो रामेश्वरम का ट्रिप आपका दो दिन में आराम से कम्प्लीट हो जाएगा अपनी ट्रिप के पहले दिन आप यहाँ के सभी मंदिरों को घूम सकते हैं और अपनी ट्रिप के दूसरे दिन आप बाकी सभी प्लेसेज जैसे की कलाम मेमोरियल, बीचेज या फिर धनुश कोडी घूम सकते हैं अगर बात करें इन सभी प्लेसेज को घूमने की ट्रांस्पोर्टेशन की तो आप यहाँ पर लोकल आटो की मदद से घूम सकते हैं आटो वाला आप एक दिन के लिए बुक करते हैं तो आट सो से हजार रुपे लेता है और सभी प्लेसेज कवर कराकर आपको आपकी होटल के पास पहुचा देता है इसके लावा आप यहाँ पर सीटी बस या फिट टैक्सी भी रंट पर ले सकते हैं यह सभी आप्शन्स आपको रामेश्वरम मंदिर के आसपास के एरिया से मिल जाएंगे चलिए दोस्तों वीडियो के लास सेक्शन में बात करते हैं आपका इस ट्रिप का बजट कितना होना चाहिए दोस्तों अगर एक वेक्तिक हिसाब से बात करें तो दो दिन का रामेश्वरम का ट्रिप आपका दो से धाई हजार रुपे में आराम से कम्प्लीट हो जाएगा इसके लवा अगर आप थोड़ा बहुत जादा भी खर्चा करते हैं तो आपको मैक्स टू मैक्स तीन से साड़े तीन हजार रुपे खर्च करने होंगे इसमें आप यहां की सभी प्लेसिस को आराम से कवर कर लेंगे तो यह था हमारा रामेश्वरम का एक कम्प्लीट टूर प्लाइन इसके बाद आपके मन में कोई डाउट या क्वेरीज हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में पोच सकते हैं कैसा लगा ये वीडियो हमें बताईएगा जरूर और शेयर कर दीजेगा इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ जो कि रामेश्वरम का टूर प्लाइन कर रहे हैं इससे पहले कि आप और किसी वीडियो में खो जाएं नीचे लाल कलर का बटन दबा कर सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा हमारे चैनल को क्योंकि हम आपके लिए इस तरीके की वीडियो लेकर आते रहते हैं अगर आप तिरुपति बाला जी, जगनात पूरी, वैशनो देवी या फिर अमरनात की यात्रा का वीडियो देखना चाहते हैं तो इस समय वो आपकी स्क्रीन पर आ रहा होगा उन्हें भी जरूर चेक आउट करिएगा बहुती जल्द मिलते हैं एक और नए वीडियो नई यात्रा के साथ जैहिन